हिमशुक प्रश्न और उत्तर करेंगे। यह रचना शंकर जी की है। पहला प्रश्न है, अवध नरेश राजकुमारों की परीक्षा क्यों लेना चाहते थे? उत्तर लिखेंगे, प्रस्तुत पाठ हमारे हिंदी पाठ्य पुस्तक किसलय से लिया गया है। पाठ का नाम हिमशुक और लेखक का नाम शंकर है। अवध नरेश राजकुमारों की परीक्षा इसलिए लेना चाहते थे क्योंकि उन तीनों राजकुमारों में किसी एक राजकुमार को राजा अपना उत्तराधिकारी नियुक्त करना चाहते थे। दूसरा प्रश्न है, हिमशुक तो राजा के लिए भेंट लाया था, लेकिन वही भेंट उसे महंगी पड़ी कैसे? उत्तर लिखेंगे, प्रस्तुत पाठ हमारे हिंदी पाठ्य पुस्तक किसलय से लिया गया है। पाठ का नाम हिमशुक और लेखक का नाम शंकर है। हिमशुक तो राजा के लिए भेंट लाया था, लेकिन वही भेंट उसे इसलिए महंगी पड़ी क्योंकि सांप ने उस भेंट पर दांत गड़ा दिए थे। दांत गड़ाते समय उसके दांतों से जहर निकल आया था। उस जहर के कारण फल जहरीला हो गया। मुख्यमंत्री के कथनानुसार जब फल का एक छोटा सा टुकड़ा कौवे को खिलाया गया तो कौवा की मौत हो गई। राजा को लगा कि हिमशुक जहरीला फल खिलाकर मुझे मारना चाहता था, इसलिए राजा ने हिमशुक को मार डाला। हालांकि हिमशुक इस बात से अनजान था, उसे इस बात की पता नहीं था। तीसरा प्रश्न है, राजा ने अपने तीसरे बेटे को युवराज घोषित क्यों किया? उत्तर लिखेंगे, प्रस्तुत पाठ हमारे हिंदी पाठ्य पुस्तक किसलय से लिया गया है। पाठ का नाम हिमशुक और लेखक का नाम शंकर है। राजा ने अपने तीसरे बेटे को ही युवराज इसलिए घोषित किया क्योंकि जब राजा ने तीनों लड़कों की परीक्षा लेने के लिए बुलाया तो उसने कहा, अगर मैं अपने जीवन और सम्मान की रक्षा की जिम्मेवारी किसी को सौंप दूं और वह विश्वासघाती निकले तो उसे क्या सज़ा दी जानी चाहिए। बड़े लड़के ने कहा, ऐसे व्यक्ति को गर्दन धड़ से अलग कर देना चाहिए। दूसरे लड़के ने कहा, उसे मृत्यु दंड ही मिलना चाहिए। लेकिन छोटे लड़के ने कहा, उसे दंड तो मिलना चाहिए, लेकिन दंड देने से पहले यह बात पूरी तरह साबित होनी चाहिए कि वह सचमुच दोषी है या नहीं। इस बात को साबित करने के लिए उसने हिमशुक की कथाओं का विवेचना प्रस्तुत किया और राजा को अपनी गलती पर अफसोस करना पड़ा। राजा ने छोटे लड़के की बुद्धिमत्ता से प्रसन्न होकर उसे अपना उत्तराधिकारी मतलब युवराज बनाया। आगे है चौथा नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित वाक्यांश किसने किससे कही? तो पहला है जो कि तुम्हारी माँ भी तुमसे मिलकर इतना ही प्रसन्न होगी। उत्तर लिखेंगे, प्रस्तुत पाठ हमारे हिंदी पाठ्य पुस्तक किसलय से लिया गया है। पाठ का नाम हिमशुक और लेखक का नाम शंकर है। हिमशुक के पिता ने हिमशुक से कहा कि तुमसे मिलकर तुम्हारी माँ भी इतनी ही प्रसन्न होगी। दूसरा है, मैं पंद्रह दिन बाद वापस आऊँगा। कितने दिन बाद आऊँगा? पंद्रह दिन बाद। लिखेंगे उत्तर, प्रस्तुत पाठ हमारे हिंदी पाठ्य पुस्तक किसलय से लिया गया है। पाठ का नाम हिमशुक और लेखक का नाम शंकर है। हिमशुक ने संदर्भ राजा ने कहा जब वह घर के लिए रवाना हो रहा था। आगे प्रश्न है, बुद्धिमानी की बात यह होगी कि फल खाने से पहले इससे किसी जानवर को खिलाकर देखा जाए। उत्तर लिखेंगे, यह बात मुख्यमंत्री के विदर्भ में राजा ने कहा कि फल खाने से पहले इसे किसी जानवर को खिला दिया जाए। और आगे प्रश्न है, किसी को सजा देने से पहले इस बात का पूरा पूरा पता लेना जरूरी है कि वह सचमुच अपराधी है या नहीं। उत्तर लिखेंगे, छोटे राजकुमार ने अपने पिता अवध के राजा से कहा कि किसी को सजा देने से पहले इस बात का पूरा पूरा पता लगाना चाहिए सचमुच अपराधी है या नहीं। सही और गलत का लगाना है तो पहला प्रश्न है, हिमशुक एक, एक नाम है, क्या है? तो यह पक्षी का नाम है। क्या है यह? पक्षी का नाम है।
कहा है, किस देश के राजा के पास अनोखा तोता था? तो विदर्भ के राजा के पास ऐसा तोता था। आगे प्रश्न है, हिमशुक रात में कहाँ ठहरा था? तो यह पेड़ पर ठहरा था। आगे प्रश्न है, जहरीले फल को राजा ने क्या किया? तो उसे गड्ढे में दबा दिया। पाठ के आगे पहला प्रश्न है, सजा देने से पहले राजा को क्या करना चाहिए? उत्तर लिखेंगे, प्रस्तुत पाठ हमारे हिंदी पाठ्य पुस्तक किसलय से लिया गया है। पाठ का नाम हिमशुक और लेखक का नाम शंकर है। किसी भी राजा को किसी व्यक्ति को सजा देने ना है तो राजा को पहले इस बात की जांच कर लेनी चाहिए कि वह व्यक्ति दोषी है या नहीं। ऐसा नहीं करने पर कभी-कभी राजा को बाद में पछताना पड़ता है, जिस प्रकार विदर्भ के राजा को पछताना पड़ा। दूसरा प्रश्न है, कल्पना कीजिए कि अमर फल के मृत्यु फल में बदलने की सच्चाई का पता राजा के तीसरे बेटे को कैसे चला होगा? उत्तर लिखेंगे, प्रस्तुत पाठ हमारे हिंदी पाठ्य पुस्तक किसलय से लिया गया है। पाठ का नाम हिमशुक और लेखक का नाम शंकर है। अमर फल के मृत्यु फल के दबने की सच्चाई का पता राजा के तीसरे बेटे को ऐसे लग गया होगा कि जिस कहानी को उसने पढ़ा था या सुना था, उस कहानी में ही स्पष्ट हो गया कि अमर फल में सांप ने दांत गड़ा दिए थे, जिससे वह विषैला हो गया। इस प्रकार कहानी से राजा के तीसरे बेटे को अमर फल का विषाक्त फल में बदल जाने की सच्चाई का पता चल गया। आगे प्रश्न है, कल्पना कीजिए कि आप हिमशुक हैं और राजा आप पर वर करने के लिए हाथ उठाता है, तब आप क्या करेंगे? उत्तर लिखेंगे, प्रस्तुत पाठ हमारे हिंदी पाठ्य पुस्तक किसलय से लिया गया है। पाठ का नाम हिमशुक और लेखक का नाम शंकर है। अगर मैं हिमशुक होता तो राजा मुझे मारने के लिए हाथ उठाता है, इस दशा में मैं कुछ नहीं कर सकता था। कारण है कि राजतंत्र में राजा का निर्णय ही सर्वमान और कानून होता है, वहीं किसी की कोई दलील नहीं चलती है। मैं एक सच्चे सेवक की भांति राजा का वार झेल लेता और मृत्यु को प्राप्त हो जाता। तो आज हम हिमशुक प्रश्न उत्तर किए हैं। यह रचना शंकर जी की है। तो यह बिहार बोर्ड कक्षा 7 के विद्यार्थियों के लिए अति महत्वपूर्ण होगा।